दोस्तों, इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स में अगर आप ताकतवर हैं तो आपको दुनिया पूछती है, और अगर आप ताकतवर नहीं हो तो आपको कोई नहीं पूछता है। सामने सामने से जो चीजें दिखती हैं पीछे से शायद उतनी क्लियर नहीं होती हैं। ये चीज आपको पता चलेगी इस पर्टिकुलर न्यूज में। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान एक बहुत बड़ा जत्था लेके पहुंचे चाइना। इनके साथ foreign minister Shah Mahmood Qureshi, finance minister Shaukat Tarin, planning minister इनके असद उमर, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी, बहुत सारे सीनियर मिनिस्टर्स इनके एनएसए मोईद यूसुफ, ये सब चाइना पहुंचे। और चाइना पहुंच के सबसे पहले तो ये जो विंटर ओलंपिक बीजिंग में हो रहे हैं, इनकी आप कह लो इनॉग्रेशन सेरेमनी में इनको पार्टिसिपेट करना है, चूंकि यूएस ने और बहुत सारी और यूरोपियन कंट्रीज ने मिलकर एक प्रकार का डिप्लोमेटिक बॉयकॉट किया था और उस डिप्लोमेटिक बॉयकॉट को इंडिया ने भी ज्वाइन कर लिया। तो पाकिस्तान, रशिया जैसी कुछ कंट्रीज अपने प्यार को चाइना की तरफ दिखाने के लिए वहां पे पहुंची गए इनके हाईएस्ट डिग्नेटरीज, और व्लादिमीर पुतिन भी पहुंचे। अब अगर यहां पे मीटिंग देखिए तो राइट साइड पे आपको चाइनीज डेलीगेशन बैठा दिख रहा है जिसके बीच में बैठे हैं शी जिनपिंग, और लेफ्ट साइड पे आपको रशियन डेलीगेशन दिख रहा है जिसके बीच में बैठे हैं व्लादिमीर पुतिन। तो यहां पे दोनों आमने सामने बैठ के मीटिंग कर रहे हैं। और जब बात आई पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान सिर्फ यहां पे विंटर ओलंपिक्स की इनॉग्रेशन के लिए नहीं पहुंचा है, और भी कुछ चीजें हैं। एक जो बहुत बड़ा आप कह लीजिए ऑब्जेक्टिव है पाकिस्तान के इस जत्थे का, वो ये है कि तीन बिलियन डॉलर का लोन लेना है इनको चाइना से। इस समय पे पाकिस्तान की इकोनॉमिक हालत बहुत ज्यादा खराब चल रही है, इनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स ऑलमोस्ट खत्म होने वाले हैं। Plus China Pakistan economic corridor का सेकंड फेज शुरू हो रहा है। ये साठ बिलियन डॉलर का जो सीपीईसी है इसका सेकंड फेज चालू हो रहा है, और इस सेकंड फेज में और बहुत से एंगेजमेंट्स किए जाएंगे चाइना और पाकिस्तान के बीच में। प्रॉब्लम बस यही है कि ये जो China Pakistan economic corridor Pakistan occupied Kashmir से निकलता है, that's the only problem that India is having with this project. अब सीपीईसी का सेकंड फेज पाकिस्तान के लिए भी इंपॉर्टेंट है, चाइना के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर चाइना को सीधे सीधे आपका अरेबियन सी का एक्सेस चाहिए ग्वादर पोर्ट के थ्रू, लेकिन हुआ यह कि इस पर्टिकुलर पाकिस्तान के जत्थे के साथ सीधी मीटिंग भी नहीं हुई। वैसे तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री पीएम ये जो है आपके इमरान खान, इन्होंने ये बोला था कि भाई मैं सीधे सीधे शी जिनपिंग से मिलूंगा। शी जिनपिंग से मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे ये क्लियर नहीं है। और सोचिए, चाइना की national development and reform commission और चाइना के पीपल्स पॉलिटिकल कंसल्टेटिव कमेटी के वाइस चेयरमैन तक भी सीधे सीधे सामने सामने नहीं मिले पीएम इमरान खान से, मीटिंग वर्चुअली हो रही है। सोचिए पीएम इमरान, इमरान खान अपना जत्ता लेके पहुंचे हैं बीजिंग में, और बीजिंग में एक कमरे के अंदर बैठ के वर्चुअली बात कर रहे हैं। अरे वर्चुअली बात करनी थी तो पाकिस्तान के अंदर भी इंटरनेट कनेक्शन है, वहीं से बैठ के बात कर लेते। पाकिस्तान से उड़ के पहुंचे चाइना में, और चाइना में भी चाइना के ऑफिशियल्स के साथ वर्चुअली बात कर रहे हैं। देखो सामने स्क्रीन लगी हुई है।
तो जब चाइना के छोटे लेवल के ओहदे के ऑफिसर तक सीधे सीधे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से नहीं मिल रहे हैं, वर्चुअली मिल रहे हैं, तो जी जिनपिंग इनके साथ सीधे सामने आके मिलेंगे, इसके चांसेस बहुत कम है। तो इससे क्या पता चलता है? इससे यह पता चलता है कि इस पूरे के पूरे आप कह लो जियोपॉलिटिकल गेम में यहाँ पे चाइना पाकिस्तान को एक पॉन की तरह इस्तेमाल कर रहा है, एक प्यादे की तरह इस्तेमाल कर रहा है। चाइना पाकिस्तान को थोड़ा स्ट्रांग कर रहा है ताकि पाकिस्तान इंडिया को कमजोर रख सके। चाइना पाकिस्तान को थोड़ा स्ट्रांग कर रहा है क्योंकि पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक लोकेशन का फायदा उठा के ग्वादर पोर्ट के थ्रू अरेबियन सी का एक्सेस और इंडियन ओशन का एक्सेस मिल चुका है चाइना को। तो इन सब चीजों के लिए पाकिस्तान को यहाँ पे इस्तेमाल सा कर रहा है चाइना। और यहाँ पे चाइना थोड़ा पाकिस्तान से नाराज इस बात पे भी है क्योंकि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंदर जो भी प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान के अंदर चलाए जा रहे हैं उनके ऊपर लगातार अटैक्स हो रहे हैं, चाइनीज इंजीनियर्स की मौतें हो रही हैं। जिस स्पीड से चाइनीज प्रोजेक्ट्स इंप्लीमेंट होने चाहिए थे, एग्जीक्यूट होने चाहिए थे, वो यहाँ पे नहीं हो पा रहे हैं। और उससे बड़ी बात, अगर आप किसी से कुछ मांगोगे तो आपकी इज्जत तो गिरेगी, सीधी सीधी बात है। यहाँ पे पाकिस्तान को तीन बिलियन डॉलर का लोन चाहिए चाइना से, तो जब आप किसी से कुछ मांगने जाते हो आप ऑटोमेटिकली छोटे हो जाते हो, और वही यहाँ पे हो रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली इस चार दिन की विजिट में बहुत सारे एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि शायद जी जिनपिंग पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से मिलेंगे तक नहीं, क्योंकि छोटे लेवल के ऑफिसर्स अगर वर्चुअली मिल रहे हैं तो प्राइम मिनिस्टर सीधे सीधे, सॉरी जी जिनपिंग जो कि चाइना के प्रेसिडेंट है वो सीधे सीधे मिलेंगे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से, ये एक छोटी बात है। तो this is an international humiliation for Pakistan PM. यहाँ पे पाकिस्तान को भी इस बात को समझना चाहिए कि इस पूरे के पूरे जियोपॉलिटिकल गेम में वो एक पॉन की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। इससे बेटर तो ये होता कि पाकिस्तान इंडिया के साथ एक अच्छे रिश्ते स्थापित करता और अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट को आगे लेके जाता। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, पाकिस्तान के एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट में एंटी इंडिया सेंटिमेंट इस हद तक समाया हुआ है कि वो अपनी आवाम को और अपने खुद के एडमिनिस्ट्रेशन को बस एंटी इंडिया रहकर अपने प्रोपोगंडा को चलाते हैं और प्रो चाइना बनने की कोशिश करते हैं, जबकि चाइनीज इकोनॉमी के साथ इंगेज करके उनको बहुत कंस्ट्रक्टिव फायदा होगा या नहीं होगा पता नहीं। हाँ, डेप्ट के अंदर जरूर डूबते जाएंगे वो। तो एक छोटी सी न्यूज जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस की। Thank you for watching. I hope आपको ये व्यू पॉइंट अच्छा लगा होगा। Good bye.